लेकिन अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की स्ट्रेटेजी की बात की जाए तो एक के बाद एक वो अपनी स्ट्रेटेजी को, यानी कि विदेश नीति को आगे बढ़ाते जा रहे हैं और इस बार वो रूस के साथ दोस्ती को एक बार फिर से प्रगाढ़ करने के लिए रूस रवाना हो चुके हैं। और इस दौरान वो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ खूबसूरत शहर सोची में अनौपचारिक शिखर वार्ता में शामिल होंगे। विदेश मंत्रालय के अनुसार इस शिखर वार्ता में दोनों नेता अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर अपने दूरगामी दृष्टिकोण को साझा करेंगे और अपनी विशेषाधिकार प्राप्त सामरिक साझेदारी को सुदृढ़ कर प्रगति की ओर ले जाने की कोशिश करेंगे। तो 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद रूस में ये मोदी की चौथी यात्रा है और आपको बता दें चौथा दौरा है। भारत सरकार की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक सबसे पहले पीएम मोदी रूस दौरे पर जुलाई 2015 में गए थे। मोदी उस समय पाँच मध्य एशियाई देशों के दौरे पर थे। रूस दौरे के दौरान उन्होंने उफा में आयोजित 7वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन और 2015 शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में हिस्सा लिया था। और ये अब चौथी यात्रा, और खास बात यह है कि चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं व्लादिमीर पुतिन, और ये जो नया कार्यकाल है उनका, ये जो नया टर्नओवर है, उसमें ये पहली यात्रा है पीएम मोदी की। और खास बात इसलिए भी है क्योंकि रूस और चाइना का जो संबंध है सबको पता है, अमेरिका और रूस के बीच में जो तलखी है वो सबको पता है, ईरान पर जो प्रतिबंध है जिसका सीधा असर भारत पर पड़ रहा है वो भी पता है सबको। ऐसे में ये यात्रा काफी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि एक समय ऐसा था कि रूस और भारत की दोस्ती बहुत प्रगाढ़ थी, बहुत मजबूत थी, लेकिन पिछले कुछ वक्त को अगर देखें तो उसमें कुछ परिवर्तन नजर आता है, रूस की नीति में परिवर्तन नजर आता है। और इसलिए ये कहा जा रहा है कि जो स्ट्रेटेजी चीन के लिए अपनाई थी प्रधानमंत्री ने कि दोस्ती को बढ़ाया जाए, अनौपचारिक बातचीत के लिए पहुँचे थे, वहाँ पर नदी के किनारे मुलाकात की थी चीन के राष्ट्रपति से, कुछ वैसा ही यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है कि रूस से जो दूरियाँ बढ़ रही हैं उसको कम करने के लिए अनौपचारिक मुलाकात। तो खास बातचीत होगी जिसमें आतंकवाद का मुद्दा भी होगा, ईरान का मसला भी होगा, और ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को भी एक संदेश देने।